नमस्कार दोस्तों सुवागता आपका हमारे चैनल ओटो इंफिनिटी पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं टोप 7 ओटोमेटिक कार्स की जो आपको अंडर 7 लेके प्राइस सेग्मेंट में देखने को मिल जाएंगी तो दोस्तों इस सेगमेंट में आने वाली सभी कार्स के बेसिक फीचर्स, माइलेज, इंजिन टाइप और प्राइस जैसे सभी चीजे जानने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बैल नोटिफिकेशन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानगारी आप तक पहुंच सके ये डटसन रेडिगो का टोप वेरेंट भी है इसमें आपको अप्टू 999 सीसी का पैट्रोल इंजन ओप्शन मिलता है जो 67 बीच्पिति की मैक्स पावर जनरेट करता है और साथ हमें 22 किलोमेटर पर लीटर तक का मालेज ये आपको परवाइड कर देती है इसमें कई कमाल क की फीचर्स ओफर किये गए है इसमें आपको 20.32 सेंटीमिटर की टच इन्फोटेन्मेंट स्क्रीन का ओप्शन दिया गया है जो एक एंड्रोइड और एपल कारपले को सपोर्ट करती है दो एयर बैग, स्मार्ट यूटिलिटी स्पेस, फ्रेंट पावर विंडो जैसे और भी कई अच्छे फीचर्स आपको डट्सन रेडिगो में देखने को मिल जाएंगे, रेडिगो 127 mm के ग्राउंड की लेरेंस और 222 लिटर के बूटी स्पेस के साथ आती है, इस हैच्वेक की टोटल लेंथ 3,435 mm है और विर्थ 1,574 mm है और डट्सन रेडिगो की प्राइस 3. 3.84 लेग रुपीज से चालू होकर 4.96 लेग रुपीज तक देखने को मिलती है, नमर 6 पर है रेनोल्ड कुईड, दोस्तों रेनोल्ड कुईड दो पैट्रोल इंजन के साथ अविलेबल है, जो की है 799 cc और 999 cc का पैट्रोल इंजन, साथ ही ये आपको manual and automatic transmission में भी मिल जा 731 mm है और total width 1579 mm है, इस hedgebag वाली body design की कार में आपको 279 लीटर का booty space and 28 लीटर की fuel tank capacity देखने को मिल जाती है, इसके साथ ही आपको इस कार में double airbag, power window front, anti-locking braking system और भी कुछ अच्छे features देखने को मिल जाएंगी, इस hedgebag की price 4.50 लेग रुपीज से चालू होकर 5.83 लेग रुपी नमर 5 पर सुजू की espresso, espresso में आपको total 8 variants देखने को मिलते हैं, जिन में से VXI Plus Auto और VXI Optional Auto के अंदर आपको automatic gearbox देखने को मिल जाता है, espresso में आपको 998 CC तक का 1.0 लीटर petrol engine देखने को मिलता है, जो की 67 BHP तक की max power और 90 NM तक का torque generate करता है, यह लगबग 21 km पर लीटर तक का mileage प्रोवाइड कर देती है, यहीं बात करें इसके कुछ खास features की, तो इसमें आपको 7 इंचिस के infotainment screen मिलती है, जो एक Android और Apple CarPlay को support करती ह इसके अलावा इसमें आपको power steering, power window front, anti-locking braking system और दो airbag जैसे और भी कुछ features देखने को मिल जाते हैं, एस्प्रेसो में आपको 27 लीटर की fuel tank capacity भी मिलती है, और एस्प्रेसो की price की बात करें, तो इस car की price 4 लेग रुपीज से चालू होकर 5.64 लेग रुपीज तक जाती है, नमर चार पर है Hyundai Centro, Centro का sports AMT variant automatic transmission के साथ आता है, इसमें आपको 1086cc का petrol engine देखने को मिलता है, जो 68bhp तक की max power and 99nm तक का torque generate करता है, इसके साथ इस Centro आपको 20 km पर लिटर तक की mileage प्रवाइड कर देती है, ये एक 5-seater 4-cylinder वाली car है, जिसके total length 3610 mm है and width 1645 mm है, बात करें इसके कुछ basic features की, दो airbag, anti-locking braking system, tachometer और dual tone में dashboard देखने को मिल जाता है, इसके अलावा भी इसमें आपको 7 inches की touch screen भी मिलती है, जो Android and Apple CarPlay दोनों को support करती है, Hyundai Centro में आपको 235 liter का boot space देखने को मिलता है, और इस hatchback की price की बात करें, तो 4.90 lakh रुपी से चालू होकर 6 6.42 lakh रुपीज तक इसकी price vary करती है, नमबर 3 पर है Hyundai Grand Nios, दोस्तो Hyundai Grand i10 Nios के AMT Magna variant में आपको automatic transmission देखने को मिलता है, इसमें आपको 1.2 liter का petrol engine type मिलता है, जो 81 BHP तक की max power and 113 NM तक का max stock generate करता है, i10 Nios एक शांदार attractive looking वाली hatchback है, जिसे इंडिया में लोग काफी पसंद करते हैं, बात करें इसके कुछ खास features की, तो इसमें आपको infotainment system के साथ आने वाली 8 inches की touch screen मिलती है, जो Android and Apple CarPlay दोनों को support करती है, इसके लावा इसमें आपको wireless phone charger, auto AC with rear vents, keyless entry, height adjustable driver seat, dual front airbags, rear parking sensor, anti locking braking system और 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 भी कुछ शांदार features आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं, इसके साथ ही ये आपको 20 km पर लेटर तक का mileage provide करती है, इसकी fuel tank capacity 37 लेटर तक की आती है, बात करें इस शांदार hatchback के price की तो 5.04 लेग रूपीज से लेकर 8.02 लेग रूपीज तक इसकी price vary करती है, नम उसी वज़े से वेगनार इस position पर stand करती है, वेगनार के VXI 80 and ZXI 80 और ZXI plus 80 dual tone variants आपको automatic transmission में देखने को मिल जाते हैं, बात करें इसके engine type की तो इसमें आपको 998 to 1197 cc तक के engine देखने को मिलते हैं, जो 65 bhp की power से लेके 88 bhp तक की max power generate करते हैं, इसके अलावा ये 24 km पर लेट 32 liter के आती है, आपको 341 liter का large boot space मिलता है, बात करें इसके कुछ additional features की तो इसमें आपको 7 inches की touch screen system, 4 speakers music system, steering mounted audio and calling control और 14 inches के alloy जैसे features भी आपको देखने को मिल जाते हैं, safety के लिए इसमें आपको dual front airbag, ABS with EBD और rear parking sensor जैसे और भी features देखने को मिल जाते हैं, बात करें मारूति वेगनार की price की, तो 5.47 lakh रुपीज से लेकर 7.20 lakh रुपीज तक इसकी price vary करती है, नमबर एक पर है Tata Tiago, दोस्तो कार्स के top segment के बात हो रही है, तो Tata इसमें सामिल ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, दोस्तो Tata Tiago 1199cc के petrol engine में आपको offer की जाती है, जो की 84 bhp तक की max power and 113 nm तक का max torque generate करती है, इसके XTA और XZA वाले variants में आपको automatic transmission का option देखने को मिल जाता है, बात करें इसके कुछ खास features की, तो इसमें आपको 7 inches की touchscreen infotainment system, जो support करती है Apple CarPlay और Android Auto को, और इसके अलावा इसमें आपको harman sound music system offer किया जाता है, automatic climate control, 15 inches के alloy wheel, और cool glove box जैसे features भी आपको offer किये जाते हैं, tank capacity 35 liter तक की है, और इसकी एक खास बात ये भी है कि इस price range में Tata Tiago one of the safest car भी मानी जाती है, तो अगर आप safety के purpose पर ध्यान रखना चाते हैं, तो आप इस car को जरूर purchase कर सकते हैं, इस car की price 5.38 lakh रुपीज से चालू होकर 7.80 lakh रुपीज तक जाती है, तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो, आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईए, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो like and share जरूर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बैल नोटिफिकेशन प्रेस करना ना भूलें, तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, जे हिंद जे वारत!